दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KaivalyaAcademy पर। देखिए, हमारा ये मध्यकालीन इतिहास का डिस्कशन चल रहा है, जहां पर आज हम लोग बात करेंगे मुगल साहित्य के बारे में। वैसे तो ये लेक्चर जो है आप लोगों का कल ही कंप्लीट हो जाना चाहिए था, पूरा का पूरा मध्यकालीन इतिहास, लेकिन एक दिन की छुट्टी तो बनती है, है कि नहीं, आपके लिए भी और मेरे लिए भी। आइए फिलहाल चलते हैं सीधा प्रश्नों की तरफ और जल्दी से इस चैप्टर को ख़त्म कर लेते हैं। बहुत छोटा सा चैप्टर है। <clears throat> बात करते हैं सबसे पहले पहले प्रश्न की, जहां पूछा जा रहा है कि बाबरनामा का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया। ए लेडेन और रस्किन ने, बी विलियम हॉकिंस ने, सी फिच ने या फिर डी विलियम जोन्स ने। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, बाबरनामा का अंग्रेजी अनुवाद किया था लेडेन और रस्किन ने। ठीक है, आइए देखिए थोड़ा सा इसके बारे में जानिए। बाबरनामा का दो एक और भाषा में अनुवाद किया गया था, उसे भी जानिए। सबसे पहले देखिए तुजुक ए बाबरी अथवा बाबरनामा, यह जो है बाबर की आत्मकथा है जिसे बाबर ने अपनी मातृभाषा तुर्की में लिखा था, फारसी में नहीं लिखा था, याद रखिएगा। अब आगे चलिए, पायंदा खां और अब्दुल रहीम खान खाना ने बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी का फारसी भाषा में अनुवाद किया था, जबकि बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी का अंग्रेजी अनुवाद जो है जॉन लेडेन और विलियम रस्किन ने किया था, न कि विलियम हॉकिंस ने। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि गुलबदन बेगम पुत्री थी ए बाबर की, बी हुमायूं की, सी शाहजहां की या डी औरंगजेब की। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number A, Gulbadan Begum जो है वह बाबर की बेटी थी और अकबर के अनुरोध पर इसके द्वारा जो है हुमायूं नामा लिखा गया था, जिसने, जिसमें इसने हुमायूं और बाबर के बारे में बात की है या हुमायूं और बाबर के बारे में अपनी स्मृति के आधार पर लिखा है। ठीक है, गुलबदन बेगम ने अपने इस रचना में हुमायूं और हुमायूं के सौतेले भाई कामरान के मध्य युद्ध का भी वर्णन किया है। इसका जन्म 1523 में और इसकी मृत्यु 1603 में हो गई थी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि अरे यार आप लोग लाइक नहीं करते हैं यार, ये गलत करते हैं, ठीक मत किया करिए ऐसा। मुगल काल में निम्नलिखित में से किस महिला ने ऐतिहासिक विवरण लिखे हैं? A Gulbadan Begum, B Noorjahan Begum, C Jahan Ara Begum या डी जेबुन्निसा बेगम। अभी अभी हमने देखा कि किसने लिखा है, गुलबदन बेगम ने लिखा था मुगल काल में ऐतिहासिक विवरणों को हुमायूं नामा के रूप में। यह बाबर की पुत्री थी। इसका जन्म 1523 में और इसकी मृत्यु 1603 में हुई थी और अकबर के आदेश अथवा अनुरोध पर ही इसने हुमायूं नामा की रचना की थी, जिसमें इसने अपनी स्मृति के आधार पर इन दोनों के बारे में लिखा और साथ ही साथ हुमायूं और कामरान के मध्य हुए युद्ध का भी विवरण दिया था। नेक्स्ट, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? तो हुमायूं नामा की रचना गुलबदन बेगम ने की थी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। यहाँ पर भी सेम प्रश्न है, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? तो हुमायूं हुमायूं नामा की रचना जो है उपरोक्त में से किसी ने नहीं की थी, न बदायूं ने, न अबुल फजल ने, न अहमद यादगार ने, बल्कि इसकी रचना जो है बाबर की बेटी गुलबदन बेगम ने किया था। नेक्स्ट, दिल्ली का वह शिक्षा केंद्र जो मदरसा ए बेगम कहलाता था किसके द्वारा स्थापित किया गया था? A Gulbadan Begum, B Maham Anga, C Zia Unnisa या फिर डी जीनत उन्निसा। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, मदरसा ए बेगम को जो है माहम अनगा के द्वारा स्थापित करवाया गया था। यह दिल्ली में पुराने किले के ठीक सामने है। ठीक है, देखिए यहाँ पर माहम अनगा ने दिल्ली के पुराने किले में नहीं है, ठीक है, दिल्ली के पुराने किले के ठीक सामने खैर उल मंजिल अथवा खैरुल मंजिल नामक मदरसे की स्थापना कराई थी, जिसे मदरसा ए बेगम भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट, दिल्ली में पुराना किला के सामने खैर उल मन, खैर उल मंजिल या फिर खैरुल मंजिल नामक मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो अभी अभी हमने देखा इसका निर्माण जो है वह माहम अनगा ने करवाया था और इसे मदरसा ए बेगम भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से देखिए यह शिक्षा के लिए महत्वपूर्ण केंद्र था, ध्यान रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने हितोपदेश का फारसी में अनुवाद किया था? A Dara Shikoh, B Faizi, C Abdul Qadir Badayuni या फिर डी ताजुल माली। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, ताजुल माली ने हितोपदेश का फारसी भाषा में अनुवाद किया था मुफरीह अल कुबाल नाम से। यहाँ देखिए, देखिए संस्कृत ग्रंथ हितोपदेश का फारसी अनुवाद 1450 ईस्वी के आसपास ताज अल दीन मुफ्ती अल मलिकी द्वारा मुफरीह अल कुबाल के नाम से किया गया। ठीक है, इसी ताज अल दीन मुफ्ती अल मलिकी को कहीं कहीं पर ताजुल माली भी लिखा गया है, तो आपको दोनों नाम ध्यान रखना है। पूरा नाम ताजुल माली का ऐसे याद कर लीजिए कि ताजुल माली ने लिखा था और इसका पूरा नाम था ताज अल दीन मुफ्ती अल मलिकी। ठीक है, और जो हितोपदेश का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था तो उसका नाम रखा गया उसके द्वारा मुफरीह अल कुबाल। ठीक है, नेक्स्ट, सूचियाँ दी हुई हैं, एक तरफ विभिन्न जो है रचनाकार हैं और दूसरी तरफ उनकी रचनाएं हैं जिनको नीचे कूट के माध्यम से आपको सुमेलित करना है। ए हसन निजामी आलमगीरनामा, बी ख्वादमीर नुस्खा ए दिलकुशा, सी मोहम्मद काजिन हुमायूं नामा, डी भीमसेन ताजुल मासिर। आज खत्म हो जाएगा आप लोगों का मध्यकालीन इतिहास, बिल्कुल एकदम निश्चिंत रहिए।
चलिए फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए चार तीन एक दो। कूट पढ़ना भूल गया। देखिए हसन निजामी ने रचना की थी ताजुल मासिर की, ठीक। ख्वादमीर की रचना का नाम है हुमायूं नामा। मोहम्मद काजिम की रचना का नाम है, बताइए, मोहम्मद काजिम की रचना का नाम है आलमगीर नामा। अभी ये ख्वादमीर में कंफ्यूज मत होइए, अभी बताता हूँ आपको, ठीक है, कि कहेंगे गुलबदन बेगम ने लिखा था फिर इन्होंने लिख दिया, ठीक, निश्चिंत रहिए, ठीक है। मोहम्मद काजिम की रचना का नाम है आलमगीर नामा और भीमसेन की रचना का नाम है जो हमारा अंतिम विकल्प है, क्या नाम है उसका, देखिए कौन सा है, नुस्खा ए दिल कुशा। भीमसेन ने नुस्खा ए दिलकुशा लिखा, हसन निजामी ने ताजुल मासिर लिखा, ख्वादमीर ने हुमायूं नामा और मोहम्मद काजिम ने आलमगीर नामा, ठीक है। यहाँ देखिए एक्सप्लेनेशन में फिर से बताता हूँ आपको, और वो खाद ख्वादमीर और हुमायूं नामा के बारे में भी देखते हैं हम लोग। देखिए हसन निजानी हसन निजामी ने ताजुल मासिर, ख्वादमीर ने हुमायूं नामा। देखिए ख्वादमीर के कानून ए हुमायूनी नामक का ख्वादमीर ने जो है कानून ए हुमायूनी नामक पुस्तक लिखी थी, जिसे हुमायूं नामा के नाम से भी जाना जाता है। यदि विकल्पों में गुलबदन बेगम रहेगा और ख्वादमीर रहेगा तब आप गुलबदन बेगम के साथ ही जाइएगा। गुलबदन बेगम की अनुपस्थिति की स्थिति में आप ख्वादमीर के साथ जा सकते हैं, क्योंकि इनकी पुस्तक कानून ए हुमायूनी को जो है हुमायूं नामा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। मोहम्मद काजिम ने आलमगीर नामा लिखा था, तो भीमसेन ने नुस्खा ए दिल कुशा लिखा था। नेक्स्ट, यहाँ पर भी सूचियाँ हैं, इनको आपको सुमेलित करना है नीचे दिए कूट के माध्यम से। देखिए ए आलमगीर नामा, मुअतमद खां, बी, इसी प्रकार से ना सूचियों के माध्यम से याद हो जाता है, ठीक। ज़्यादातर इसमें सूचियों वाले प्रश्न अगर इन्होंने दे दिए होते तो आपको सारे याद हो जाते। नेक्स्ट, फिलहाल यहाँ देखिए आलमगीर नामा, मुतमत मुअतमद खां, तबकात ए अकबरी, मिर्जा मोहम्मद काजिम, सी चहार चमन चंद्रभान प्रभा ब्राह्मण, या फिर डी इकबाल नामा जहांगीरी निजामुद्दीन अहमद। कूट है ए एक तीन चार दो, बी तीन दो एक चार, सी चार एक दो तीन या डी दो चार तीन एक। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी दो चार तीन एक। अब देखिए आलमगीर नामा हमने पहले ही देखा था, यह किसने लिखा था बताइए? आलमगीर नामा लिखा था मोहम्मद काजिम ने। कहाँ पर है मोहम्मद काजिम बताइए? मिर्जा मोहम्मद काजिम, ठीक। नेक्स्ट, तबकात ए अकबरी किसने लिखा था? यह लिखा था निजामुद्दीन अहमद ने। नेक्स्ट, चहार चमन किसने लिखा था? यह लिखा था चंद्रभान ब्राह्मण ने। और सबसे अंतिम में इकबाल नामा जहांगीरी किसने लिखा था? यह लिखा था मुअतमद खान ने। ठीक है, इकबाल नामा जहांगीरी मुअतमद खान, आलमगीर नामा मिर्जा मोहम्मद काजिम, तबकात ए अकबरी निजामुद्दीन अहमद और चहार चमन चंद्रभान ब्राह्मण। ठीक है, चलिए चलते हैं सीधा अगले प्रश्न पर। यहाँ पूछा जा रहा है कि तबकात ए अकबरी किसने लिखा था, तो अभी अभी हमने देखा तबकात ए अकबरी जो है वह लिखा गया था निजामुद्दीन अहमद के द्वारा। ठीक है, इसको ही यानी कि तबकात ए अकबरी को ही तारीख ए निजामी भी कहा जाता है, तो यह भी आप ध्यान रखिएगा। ठीक, तारीख ए निजामी या तबकात ए अकबरी की रचना निजामुद्दीन अहमद ने की थी। नेक्स्ट, निम्न मुसलमान विद्वानों में से किसे हिंदी साहित्य के लिए सबसे, किसने जो है हिंदी साहित्य के लिए सबसे महत्वपूर्ण योगदान दिया है? A Abul Fazal, B Faizi, C Abdul Rahim Khan Khana या डी अब्दुल कादिर बदायूनी। <clears throat> चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number C, Abdul Rahim Khan Khana का योगदान जो है वह हिंदी साहित्य के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, देखिए यह अकबर के सफल प्रशासन, यहाँ पर देखिए एक्सप्लेनेशन, देखिए अकबर के सफल प्रशासन, सहिष्णु नीति, संतुलन, संतुलित मनोवृत्ति और अनुकूल वातावरण ने हिंदी को पनपने का अवसर प्रदान किया और अकबर का काल हिंदी काव्य का स्वर्ण काल कहलाने लगा था। ठीक है, अकबर का काल हिंदी काल का स्वर्ण काल कहलाने लगा था। ठीक, देखिए इसके काल में जो थे अब्दुल रहीम खान खाना, उनका एक प्रसिद्ध ग्रंथ है जिसका नाम है रहीम सतसई और यह दोहों का संग्रह है। ये अब्दुल रहीम खान खाना जो है वह विभिन्न भाषाओं जैसे फारसी, अरबी, तुर्की, संस्कृत, हिंदी, राजस्थानी आदि भी भाषाओं के जो है वह मर्मज्ञ या फिर यूँ कहें तो एक्सपर्ट थे। ठीक है, तो इनकी रचना का नाम ध्यान रखिएगा रहीम सतसई, और अकबर के काल को हिंदी का, हिंदी काव्य का स्वर्ण काल कहा जाता है, यह भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, भारत के इतिहास के संदर्भ में अब्दुल हमीद लाहौरी कौन थे? ए अकबर के शासन में एक महत्वपूर्ण सैन्य कमांडर, बी शाहजहां के शासन का एक राजकीय इतिहासकार, सी औरंगजेब का एक महत्वपूर्ण सामंत तथा विश्वासपात्र, या डी मोहम्मद शाह के शासन में एक इतिवृत्तिकार तथा कवि।
कुछ ज़्यादा तेज चल रहा है क्या हम लोग? चलिए अच्छा छोड़िए। देखिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, शाहजहां के शासन का एक राजकीय इतिहासकार था अब्दुल हमीद लाहौरी, जिसने लिखा था क्या? पादशाह नामा। ठीक है, देखिए अब्दुल हमीद लाहौरी शाहजहां के शासनकाल का एक राजकीय इतिहासकार था और अपनी पुस्तक पादशाह नामा में इसने शाहजहां कालीन इतिहास का वर्णन किया है। यह शाहजहां के दरबार में एक यात्री के रूप में आया था। नेक्स्ट, शाहजहां के लेखक कौन, शाहजहां नामा के लेखक कौन थे? A Abdul Begum, Gulbadan Begum, B Shahjahan, C Abdul Hamid Lahori, D Inayat Khan या ई उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, शाहजहां नामा के लेखक इनायत खां, गुलबदन बेगम, हुमायूं नामा के लेखक, बाबर नामा के लेखक स्वयं बाबर। ठीक है, हालांकि ख्वाद मीर की एक पुस्तक कानून ए हुमायूनी को भी हुमायूं नामा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और पादशाहनामा किसने लिखा था? यह लिखा था अब्दुल हमीद लाहौरी ने शाहजहां के शासनकाल में। नेक्स्ट, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित है? बाबरनामा तुजुक ए बाबरी, हुमायूं नामा हुमायूं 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 नामा, शेरशाह तारीख शेरशाही या अकबर तबकात ए अकबरी। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, बाबर के द्वारा अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा की रचना अपनी मातृभाषा तुर्की में और मुबैना शैली में लिखा गया था। वहीं हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ने, तारीख ए शेरशाही अब्बास खां सरवानी ने और तबकात ए अकबरी की रचना निजामुद्दीन अहमद ने फारसी भाषा में की थी। नेक्स्ट पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। एक तरफ पुस्तकें, दूसरी तरफ लेखक। ए तबकात ए नासरी मिनहाज उस सिराज जसजानी, बी तारीख ए फिरोज शाही शम्स ए सिराज अफीफ, सी तुगलकनामा इब्न बतूता, सी डी हुमायूं नामा गुलबदन बेगम। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है option number C, Tughlaqnama Ibn Battuta नहीं, इब्न बतूता ने लिखा था रेहला, पढ़ा है ना हम लोगों ने। देखिए तुगलकनामा की रचना अमीर खुसरो ने किया था, जबकि इब्न बतूता ने अपना यात्रा वृत्तांत रेहला नामक पुस्तक में लिखा था। वहीं तबकात ए नासरी मिनहाज उस सिराज जसजानी की रचना है। ठीक है, तारीख ए फिरोज शाही शम्स ए सिराज अफीफ की रचना है और हुमायूं नामा जो है यह गुलबदन बेगम की रचना है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि अनवर ए सुहेली नामक ग्रंथ निम्नलिखित में से किसका अनुवाद है? A Panchatantra, B Mahabharata, C Ramayana, D Sur Sagar.
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number A, Anwar e Suhaili जो है वह पंचतंत्र का अनुवाद है। यहाँ पर देखिए पंचतंत्र के कुछ विभिन्न अनुवाद के नाम आएंगे, उनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देखिए गजनवी के काल में नसरुल नसरुल्लाह मुंशी सिराजी ने कलीला व दिमनाह बेराम शाही के नाम से पंचतंत्र का अनुवाद किया था। फिर से बोल दे रहा हूँ, देखिए गजनवी के शासनकाल में नुसरुल्लाह मुंशी सिराजी ने कलीला वा कलीला व दिमनाह बेहरा बेहराम शाही, ठीक, कलीला व दिमनाह बे बेहराम शाही के नाम से पंचतंत्र का अनुवाद किया था। जबकि सुल्तान हुसैन मिर्जा के शासनकाल में मुल्ला वाइज हुसैन कास कासफीह ने अनवर ए सुहेली नाम से व अकबर के काल में अबुल फजल ने आयर ए दानिश के नाम से पंचतंत्र का अनुवाद किया था। सभी को फिर से बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। नुसरुल्लाह मुंशी सीराजी ने गजनवी के काल में कलीला व दिमनाह बेहराम शाही के नाम से पंचतंत्र का अनुवाद किया था। तो सुल्तान हुसैन मिर्जा के काल में मुल्ला वाइज हुसैन काशफीह ने अनवर ए सुहैली के नाम से पंचतंत्र का अनुवाद किया था, जबकि अकबर के समय में अबुल फजल ने आयर ए दानिश के नाम से पंचतंत्र का अनुवाद किया था। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि अबुल फजल द्वारा अकबरनामा पूरा किया गया था, ए सात वर्षों में, बी आठ वर्षों में, सी नौ अथवा डी दस वर्षों में। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number A, Abul Fazl द्वारा अकबरनामा जो है वह सात वर्षों में पूरा किया गया था। हालांकि कहीं कहीं पर इसे बारह से तेरह वर्ष भी बताया गया है, ठीक है, इसीलिए लोक सेवा आयोग ने इसको मूल्यांकन से बाहर कर दिया था। नेक्स्ट, मुगल काल में दरबारी भाषा थी, ए अरबी, बी तुर्की, सी फारसी अथवा डी उर्दू। चलिए, मुगल काल की दरबारी भाषा के बारे में हमने कई बार चर्चा की है, यह फारसी भाषा थी। नेक्स्ट, मुगल काल में अदालत की भाषा थी, तो जो दरबारी भाषा होगी वही राजकीय भाषा थी और वही न्यायालय की भाषा रही होगी, यानी कि फारसी। नेक्स्ट, यहाँ सूचियाँ हैं और इनको आपको नीचे दिए कूट के माध्यम से सुमेलित करवाना है, ठीक। एक तरफ विभिन्न रचनाकार हैं और दूसरी तरफ इनकी रचनाएं हैं। तो चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए है भीमसेन कायस्थ चहार चमन, बी चंद्रभान ब्राह्मण फुतुहात ए आलमगिरी, सी ईश्वरदास नागर खुलासात उत तवारी, डी सुजान राय भंडारी तारीख ए दिलकुशा। कूट है ए एक दो तीन चार, बी दो तीन चार एक, सी तीन चार एक दो, डी चार एक दो तीन।
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, चार एक दो तीन। भीमसेन कायस्थ ने लिखा था तारीख ए दिलकुशा, चंद्रभान ब्राह्मण ने लिखा था चहार चमन, ईश्वरदास नागर की रचना थी एक, हाँ सही तो है, ईश्वरदास ना, नागर की रचना थी फुतुहात ए आलमगिरी, कभी कभी ना कंफ्यूजन हो जाती थोड़ी सी। जबकि सुजान राय भंडारी की रचना थी खुलासात उत तवारीख, ठीक है, खुलासत उत तवारीख रचना थी सुजान राय भंडारी की। ईश्वरदास नागर की रचना है फुतुहात ए आलमगिरी, चंद्रभान ब्राह्मण की रचना है चहार चमन और भीमसेन कायस्थ की रचना है तारीख ए दिल कुशा। देखिए कभी भी घबराइएगा मत, आप आराम से अगर कूट को देखेंगे तो आंसर कर सकते थे। चंद्रभान ब्राह्मण के बारे में हमने पढ़ा था चहार चमन। देखिए ऑप्शन ए में सिर्फ और सिर्फ यहीं पर दिया हुआ है, ठीक, डी का भीमसेन का पहला कह रहा हूँ, ये चंद्रभान ब्राह्मण यानी बी का एक, ये देखिए यहाँ पर चंद्रभान ब्राह्मण चहार चमन। आप आसानी से धीरज पूर्वक अगर विचार करेंगे तो आसानी से आंसर कर पाएंगे, प्रश्न कितना भी कठिन हो। कहीं न कहीं आयोग कोई न कोई सुराग छोड़ देता है अपराध करने वाला उसी तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट, भीमसेन कायस्थ तारीख ए दिलकुशा, चंद्रभान ब्राह्मण चहार चमन, ईश्वरदास नागर फुतुहात ए आलमगिरी, सुजान राय भंडारी खुलासत उत तवारीख। नेक्स्ट और अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, जहां पूछा जा रहा है कि नस्तालीक है ए एक प्रकार की फारसी लीक जो मध्यकालीन भारत में प्रयुक्त होती थी, बी एक राग जिसकी रचना तानसेन ने की थी, या सी मुगल शासकों द्वारा उद्ग्रहित एक उपकर, या डी उलेमाओं के लिए एक आचार संहिता। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, नस्तालीक जो है वह एक प्रकार की फारसी लिपि थी जो मध्यकालीन भारत में प्रयुक्त होती थी, ठीक है। मुगल बादशाह औरंगजेब जो है वह नस्तालीक और शिकस्त लिखने में निपुण था, ठीक है, यानी एक्सपर्ट था। नेक्स्ट, कवि हृदय राजा जिसने नागरीदास के नाम से कृष्ण की प्रशंसा में छंद लिखे, ए राजा उमेंद्र सिंह, बी राजा राम सिंह, सी राजा छत्रसाल अथवा डी राजा सावंत सिंह। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, नागरिक दास के नाम से कृष्ण की प्रशंसा में रचनाएं लिखा जाता था राजा सावंत सिंह के द्वारा, जो राजस्थान के किशनगढ़ रियासत के राजा थे, ठीक है। देखिए अजमेर की किशनगढ़ रियासत के राजा राजा सावंत सिंह जो है, जिनका समयकाल सत्रहवीं से अठारहवीं सदी का माना जाता है, राजा सावंत सिंह का वैष्णव उपनाम था नागरी दास या राधा का सेवक, और इन्होंने ही कृष्ण की प्रशंसा में अनेक छंद लिखे। देखिए, किशनगढ़ के शासकों ने निम्बार्क संप्रदाय को अपना संरक्षण प्रदान किया था। नेक्स्ट और अंतिम प्रश्न इस चैप्टर का, यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक ने महत्वपूर्ण कृतियाँ रामचंद्रिका एवं रसिक प्रिया की रचना की थी? A Keshav, B Matiram, C Raskhan या डी सेनापति। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, केशव या केशव दास ने जो है रामचंद्रिका और रसिक प्रिया की रचना की थी। केशवदास का समयकाल 1555 से 1617 के बीच का माना जाता है। यह हिंदी कविता के रीतकालीन कवि थे। ठीक है, तो फिलहाल चलते हैं अगले चैप्टर पर, जिसका नाम है मुगल काल विविध, यानी कि मुगल काल के बारे में जो कुछ इधर उधर से छूट गया सब कुछ यहाँ पर कवर हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं सीधा प्रश्नों की तरफ और बात करते हैं हमारे पहले प्रश्न के बारे में। तब तक लाइक करते चलिए जब तक पहुंच रहे हैं यार। चलिए, फिलहाल यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? A Jahangir William Hawkins, B Akbar Sir Thomas Roe, C Shahjahan Tavernier या फिर डी औरंगजेब मनुची। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number B Sir Thomas Roe. Akbar नहीं, जहांगीर के काल में आया था, हमने देखा था 1615 से 1619 तक, और यह अकबर के जहांगीर के साथ अजमेर, मांडू आदि जगहों की यात्रा पर भी गया था और शिकार भी खेला था और अंततोगत्वा एक वर्ष तक आगरा में रहा भी था। नेक्स्ट, बाकी अन्य सभी सुमिलित है। जहांगीर के काल में विलियम हॉकिंस भी आया था, शाहजहां के समय में टेवर्नियर और औरंगजेब के समय मनुची आया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित विदेशी यात्रियों में से किसने भारत के हीरो और हीरो की खदा हीरे की खदानों की विस्तृत रूप से चर्चा की? A Francois Bernier, B Jean Baptiste Tavernier, C Jean de Thevenot या डी एबे बर्थेलेमो कारे। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number B Jean Baptiste Jean Baptiste Tavernier ने जो है वह भारत के हीरो और उनकी खदानों के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा किया था। यह जो है जौहरी था। ठीक है, अब जौहरी था तो हीरे तो खोजेगा ही। इसका समय काल था 1605 से सोलह और यह सत्रहवीं शताब्दी का सर्वाधिक ख्याति प्राप्त विदेशी यात्रियों में से एक था। कर्म से यह जौहरी था और मुगल बादशाह शाहजहां के शासनकाल में भारत आया था।
और पूर्व की दिशा की तरफ इसने सात यात्राएं की, जिसमें से छः बार तो यह हिंदुस्तान ही आया था। ठीक है, टेवर्नियर ने ही, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, टेवर्नियर ने ही प्रसिद्ध भारतीय हीरे कोहिनूर के संबंध में संपूर्ण विश्व को जानकारी भी दी थी और साथ ही इसने हीरो की खदानें, जवाहरात, मोतियों आदि के बारे में महत्वपूर्ण विवरण प्रदान किए थे। ठीक है, फिलहाल आपको ध्यान ये रखना है कि यह शाहजहाँ के शासनकाल में आया था। इसने भारतीय हीरो और उनकी खदानों के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा किया था और इसने इसी के द्वारा जो है कोहिनूर हीरे के संबंध में विश्व को जानकारी प्रदान की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट, इसके द्वारा जै बेप्टिस्ट टेवर्नियर के द्वारा। नेक्स्ट, यह कथन किसका है कि अकबर के शासन में इलाहाबाद में 40 स्तंभ युक्त मंजिल के निर्माण में 5000 से 20,000 लोगों ने 40 साल तक काम किया था। ऑप्शन है A Manucci, B Tavernier, C William Finch या डी अब्दुल हमीद लाहौरी या ई इनमें से कोई नहीं अथवा उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है option number C, William Finch का यह कहना था। जो इलाहाबाद का किला है ना, इसमें ऊपर की तरफ आप देखेंगे गूगल करके, जाने को तो परमिशन नहीं है, ऊपर की तरफ गूगल करके देख गूगल करके देखेंगे तो ऊपर वाली जो मंजिल है वह 40 स्तंभों से युक्त है। ठीक, देखिए विलियम फिंच के अनुसार इलाहाबाद स्थित पैलेस ऑफ फोर्टी पिलर्स के निर्माण में 40 वर्ष लगे और इसके निर्माण हेतु 5000 से 20,000 लोगों ने काम किया था। नेक्स्ट सूचियों हैं, सुमेलित करवाना है कूट के माध्यम से। तो ऑप्शन ए है हॉकिंस 1615 से 1619, टॉमस रो या थॉमस रो 1608 से 1611, मनुची 1585 से 1586, डी राल्फ फिंच 1653 से 1708। कूट है ए एक दो तीन चार, बी दो एक चार तीन, सी एक दो चार तीन, डी दो एक तीन चार। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी दो एक चार तीन। ठीक है, अब देखिए हॉकिंस जो है वह 1608 से 1611 तक जहांगीर के शासनकाल में आया था। टॉमस रो या थॉमस रो जो है वह 1615 से 1619 में जहांगीर के शासनकाल में आया था। मनुची जो है वह सोलह सौ तिरपन से 1708 के बीच औरंगजेब के शासनकाल में आया था। वहीं राल्फ फिंच जो है यह राल्फ फिंच जो है यह आया था 1585 से 1586 के मध्य अकबर के शासनकाल में। ठीक है, यहाँ देखिए मैं फिर से बता दे रहा हूँ, हॉकिंस जो है यह 1608 से 1611 के बीच में आया था। टॉमस रो 1615 से 1619 के मध्य, मनुची 1653 से 1708 के मध्य और राल्फ फिंच 1585 से 1586 के मध्य अकबर के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी उसने। नेक्स्ट, निम्नलिखित मुस्लिम शासकों का सही कालानुक्रम नीचे दिए कूट से चुनिए। पहला अहमद शाह अब्दाली, दूसरा मोहम्मद शाह रंगीला, तीसरा जहांगीर और चौथा बहादुर शाह द्वितीय। ऑप्शन है ए एक दो तीन चार, बी चार तीन दो एक, सी तीन दो एक चार या डी दो एक तीन चार। चलिए फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए तीन दो एक चार, जहांगीर, मोहम्मद शाह, अब्दुल शाह अब्दाली और बहादुर शाह द्वितीय। यहाँ देखिए एक्सप्लेनेशन में देखिए जहांगीर का शासनकाल जो है वह 1605 से 1627 के मध्य था। मोहम्मद शाह का शासनकाल 1719 से 1748 के मध्य था, जबकि अहमद शाह अब्दाली जो है वह पानीपत की तृतीय लड़ाई 14 जनवरी 1761 ठीक 48 के बाद अफगान दल का नेता था। तो बहादुर शाह द्वितीय जिसका एक उपनाम था जफर, उसका शासनकाल 1837 से अठारह सौ सत्तावन के मध्य था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित चार बाहरी आक्रमणों को आक्रमणों को काल क्रमानुसार व्यवस्थित करें एवं नीचे दिए हुए कूट से सही उत्तर ढूंढें। पहला अहमद शाह अब्दाली, दूसरा चंगेज खां, तीसरा नादिर शाह और चौथा तैमूर। कूट है ए एक दो तीन चार, बी चार तीन दो एक, सी दो चार तीन एक या डी दो चार एक तीन। चलिए फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी दो चार तीन एक, चंगेज खां, तैमूर, नादिर शाह और फिर आया अहमद शाह अब्दाली 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई में जो मराठों से हुई थी, जिसमें मराठों की हार हो गई थी। ठीक है, देखिए अभी पढ़ेंगे उसको आराम से, चिंता मत करिए, आज ही लेक्चर मिल जाएगा आपको। देखिए चंगेज खां, तैमूर, नादिर शाह अब्दा और अहमद शाह अब्दाली में देखिए चंगेज खां का आक्रमण इल्तुतमिश के समय में 1211 से 1236 के बीच हुआ था, जबकि तैमूर का आक्रमण तेरह सौ अंठानवे में नासिरुद्दीन महमूद के समय, नादिर शाह का आक्रमण सत्रह सौ उनतालीस में मोहम्मद शाह के समय और अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण 1748 से सत्रह सौ उनहत्तर के बीच हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वह सत्य है? पहला, अहमद शाह अब्दाली ने पानीपत का तृतीय युद्ध लड़ा। दूसरा, बाबर ने दिल्ली सल्तनत की स्थापना की। तीसरा, शाहजहां ने उत्तराधिकार का युद्ध लड़ा। या चौथा, जहांगीर सौंदर्य तथा प्रकृति का प्रेमी था। कूट है ए एक दो तीन सही है, बी एक तथा तीन सही है, सी एक तथा चार सही है, या डी एक दो तीन तथा चार सही है। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, एक और चार सही है। जहांगीर सौंदर्य तथा प्रकृति का प्रेमी था, इसके काल में चित्रकला का बहुत अच्छे से विकास हुआ था। ठीक, और अहमद शाह अब्दाली ने पानीपत का तीसरा युद्ध 14 जनवरी 1761 को लड़ा था मराठों से। ठीक है, यहाँ देखिए, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच 14 जनवरी 1761 में पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया था। दिल्ली सल्तनत की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, न कि बाबर ने। बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। ठीक है, और वहीं मुगल काल में उत्तराधिकार का युद्ध जो है वह शाहजहां के शासनकाल में तो हुआ था, लेकिन यह युद्ध लड़ा गया था शाह शुजा, दारा और औरंगजेब के बीच में, जो कि शाहजहां के उत्तराधिकार के लिए लड़ा गया था कि अब शाहजहां के बाद कौन राजा बनेगा। ठीक है, हालांकि इनमें जो है औरंगजेब विजयी हुआ और आगे चल कर के वही मुगल बादशाह बनता है। ठीक, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। यहाँ पूछा जा रहा है, सुमेलित करना है आपको नीचे कूट की सहायता से। एक तरफ विभिन्न घटनाएं हैं और दूसरी तरफ उनके काल हैं। ए नादिर शाह द्वारा दिल्ली में कत्लेआम 1556, बी बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच पानीपत की पहली लड़ाई 1526, सी हेमू और अकबर के बीच पानीपत का दूसरा लड़ाई 1761, डी अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ उनतालीस। कूट है ए एक चार ए एक चार तीन दो, बी एक तीन चार दो, सी एक सी चार दो एक तीन या डी दो तीन दो दो तीन एक चार। चलिए फिलहाल इसका जो सही आंसर है ये कहिए कि ये सही है, इधर सही होता तो फिर एडजस्ट करना पड़ता है कि नहीं। चार दो एक तीन, यहाँ देखिए नादिर शाह ने दिल्ली का कत्ले आम किया था सत्रह सौ उनतालीस में। ठीक है, अभी एक्सप्लेनेशन चलते हैं, पहले यहाँ मिला मैच करा लीजिए। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी बताइए? 21 अप्रैल 1526 को। इसके बाद मुगल साम्राज्य की नींव पड़ गई थी। नेक्स्ट, हेमू और अकबर के बीच पानीपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? 1556 में। और सबसे अंत में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ी गई 1761 में। ठीक है, आइए यहाँ एक्सप्लेनेशन से समझने का प्रयास कीजिए थोड़ा सा आराम से भी, अक्सर ये प्रश्न आते हैं। यहाँ देखिए, सत्रह सौ उनतालीस में करनाल के रण क्षेत्र में मुगल सेना तथा ईरानी सेना के मध्य युद्ध हुआ, जिसमें मुगल सैनिक पराजित हुए और इसके बाद ही नादिर शाह ने दिल्ली में कत्ले आम करवाया था। ठीक, किसके शासन, किसके शासनकाल में? तो मुहम्मद शाह के शासनकाल में। ठीक, नेक्स्ट, अगली पेन ले लेते हैं। देखिए, पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच 21 अप्रैल 1526 को हुई, जिसमें बाबर विजयी हुआ और भारत में मुगल वंश की नींव डाली। अगली पेन ले लेते हैं। हेमू और अकबर के बीच पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 नवंबर 1556 को हुई, जिसमें हेमू पराजित हुआ, हेमू या हेमराज पराजित हुआ। नेक्स्ट पेन ले लेते हैं अगली। अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच पानीपत की तीसरी लड़ाई 14 जनवरी 1761 को हुई, जिसमें मराठे बुरी तरीके से पराजित हुए थे। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि हेमचंद्र विक्रमादित्य भारतीय इतिहास में किस नाम से जाने जाते हैं? A Puranmal, B Maldev, C Rana Sanga, Rana Sanga या फिर डी हेमू। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number D, Hemchandra Vikramaditya को भारतीय इतिहास में हेमू के नाम से जाना जाता है। आइए इसका पूरा इतिहास जानते हैं। ठीक है, बहुत सफल योद्धा था यह, 22 युद्धों में इसने लगातार सफलता प्राप्त की थी। फिलहाल देखिए, हेमू अथवा हेमराज जो है वह मध्य युग के इतिहास में एक विशेष स्थान रखता है और तत्कालीन स्रोतों से हमें पता चलता है कि हेमू रेवाड़ी के बाजार में सोरे का व्यापारी था। इस्लाम शाह ने उसे अपनी सेवा में लिया था और आदिल शाह के समय उसका सम्मान और पद दोनों बढ़ गया। आदिल शाह ने हेमू या हेमराज की सैन्य प्रतिभा से प्रभावित होकर के उसको अपना वजीर और सेनापति बना लिया। आदिल शाह के विरोधियों के विरुद्ध जो है हेमू या हेमचंद्र ने 22 युद्धों में सफलता प्राप्त की और दिल्ली में तरदी बेग के विरुद्ध विजय प्राप्त करने के पश्चात इसने विक्रमादित्य या विक्रमजीत की उपाधि धारण की थी। ठीक है, किसके विरुद्ध युद्ध जीत करके? तरदी बेग के विरुद्ध युद्ध जीत गया जब हेमू या हेमराज, तब उसने विक्रमादित्य या विक्रमजीत की उपाधि धारण की और 5 नवंबर 1556 को पानीपत के दूसरे युद्ध में हेमू का मुगलों से मुकाबला हुआ, जिसमें हेमू अथवा हेमराज पराजित हुआ और पकड़ा गया और इसी युद्ध में बैरम खान ने उसका सिर काट दिया था, जिस कारण उसकी मृत्यु हो गई। नेक्स्ट, भारतीय गौरव या यश का अंतिम सूर्य किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? A Shivaji, B Prithviraj, C Rana Pratap या डी हेमू।
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number B, Prithviraj Chauhan के लिए भारतीय गौरव या यश का अंतिम सूर्य शब्द प्रयुक्त हुआ है, the last sun of Indian glory. ठीक है, देखिए बी एल लुनिया के अनुसार चौहान शासक पृथ्वीराज चौहान अपने समय का सबसे महान एवं यशस्वी वीर सम्राट था। इन्हें भारतीय यश का अंतिम सूर्य कहा गया है। नेक्स्ट, विभिन्न लड़ाइयाँ हैं और इनको आपको विभिन्न घटनाएं हैं, लड़ाइयाँ नहीं हैं, इनको आपको नीचे कूट की सहायता से सुमेलित करना है। ऑप्शन ए है पानीपत का तृतीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे, बी तराइन का दूसरा युद्ध सत्रह सौ सात, सी अकबर की मृत्यु सत्रह सौ इकसठ, डी औरंगजेब की मृत्यु सोलह सौ पाँच। कूट से सही उत्तर का चयन करिए करना है आपको। ऑप्शन है ए एक दो तीन चार, बी चार तीन दो एक, सी तीन एक चार दो या डी दो चार तीन एक। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी तीन एक चार दो। ठीक है, ऐसे देखिए यहाँ पर पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया था कब? सत्रह सौ इकसठ में चौदह जनवरी को। तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे को हुआ था। अकबर की मृत्यु हुई थी सोलह सौ पाँच में और औरंगजेब की जो मृत्यु है वह हुई थी सत्रह सौ सात में। ठीक है, आइए फिर से देख लेते हैं। देखिए, तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे में, अकबर की मृत्यु हुई थी सोलह सौ पाँच में, औरंगजेब की मृत्यु हुई सत्रह सौ सात में और पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया सत्रह सौ इकसठ में। फिर से अगला प्रश्न सूचियों से संबंधित है और नीचे कूट की सहायता से आपको सुमेलित करना है। ठीक है, फिलहाल इन्हीं तीन में से एक सही आंसर है। ए हल्दी घाटी का युद्ध बाबर, बी बिलग्राम का युद्ध अकबर, सी खुसरो का युद्ध हुमायूं या डी खानवा का युद्ध जहांगीर। कूट है ए दो तीन चार एक, बी एक तीन दो चार, सी तीन दो चार एक। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए दो तीन चार एक। हल्दी घाटी का युद्ध बा अकबर के द्वारा लड़ा गया था राणा प्रताप के खिलाफ। बिलग्राम का युद्ध जो एक सेकंड, बिलग्राम का जो युद्ध हुआ था वह हुमायूं ने लड़ा था शेर शाह के विरुद्ध। कब? सत्रह सौ उनतालीस में हुआ था ना कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध कि चालीस में, बताइए आप लोग। ठीक, तो बिलग्राम का युद्ध हुआ था हुमायूं का शेर शाह के विरुद्ध, सब पढ़ाया है मैंने। खुसरो का विद्रोह हुआ था जहांगीर के शासनकाल में और सबसे अंत में जो खानवा का युद्ध हुआ था वह हुआ था बाबर के समय में। कब हुआ था?
आइए मैं फिर से बता देता हूँ इन सारे विकल्पों को, सन को नहीं। देखिए, हल्दी घाटी का युद्ध अकबर के काल में राणा प्रताप के विरुद्ध लड़ा गया था। बिलग्राम का युद्ध हुमायूं हुमायूं के द्वारा शेरशाह के विरुद्ध लड़ा गया और खुसरो का युद्ध जहांगीर के समय में हुआ था, खुसरो का विद्रोह। और जबकि खानवा का युद्ध बाबर के काल में राणा सांगा के विरुद्ध लड़ा गया था 1527 में। बाकियों के बारे में आप बताइए। नेक्स्ट, यहाँ पर भी सूचियों से संबंधित प्रश्न है। एक तरफ विभिन्न घटनाएं हैं और दूसरी तरफ उनके वर्ष हैं। आपको सुमेलित करना है कूट की सहायता से। तो बात करते हैं पहले ऑप्शन की, 1556 हल्दी घाटी का युद्ध, 1600 नादिर शाह का दिल्ली पर कब्जा, 1680 शिवाजी का देहांत, सत्रह सौ उनतालीस ईस्ट इंडिया कंपनी को अधिकार पत्र प्रदान किया जाना, या पांचवा अकबर का राज्यारोहण। चलिए, कूट है इसका ए तीन चार दो एक, बी पाँच चार तीन दो, सी पाँच दो एक चार या डी एक पाँच तीन दो। फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी पाँच चार तीन दो। ठीक है, ऐसे देखिए 1556 में अकबर का राज्यारोहण हुआ था कालानौर में। ठीक, उसके बाद 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी को अधिकार पत्र प्रदान किया गया था पूर्व की तरफ व्यापार करने का। उसके बाद 1680 में शिवाजी की मृत्यु हो गई थी और उसके बाद सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह ने दिल्ली पर या दिल्ली में कत्ले आम किया था, कब्जा तो नहीं किया था, वो कत्ले आम फतले आम करके चल दिया था अपना लूटपाट के। देखिए, भारत पर नादिर शाह का आक्रमण सत्रह सौ उनतालीस में मोहम्मद शाह रंगीला के शासनकाल के दौरान हुआ। शिवाजी का देहांत 1680 ईस्वी में हुआ। ईस्ट इंडिया कंपनी को अधिकार पत्र 1600 ईस्वी में प्राप्त हुआ और अकबर का राज्यारोहण 1556 ईस्वी में पंजाब के गुरदासपुर में गुरदासपुर जिले के कालानौर नामक स्थान पर हुआ था। वहीं हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 1576 में अकबर और राणा प्रताप के युद्ध विरुद्ध मध्य, ठीक है, जिसमें राणा प्रताप की हार हो गई थी। नेक्स्ट, यह भी सुमेलित करवाने वाला प्रश्न है। यहाँ पर विभिन्न युद्ध हैं और इनके समय काल हैं और नीचे कूट की सहायता से आपको सुमेलित करना है। ए पानीपत का युद्ध 1601, बी हल्दी घाटी का युद्ध 1761, सी तराइन का युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध 1576 या डी असीरगढ़ का युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी। कूट है ए एक दो तीन चार, बी चार तीन दो एक, सी दो तीन चार एक या डी तीन चार दो एक।
चलिए फिलहाल तब तक मैं पानी पी लूँ तो। चलिए फिलहाल इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दो तीन चार एक। पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को। हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, बताइए कब? पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे में। यहाँ पेन नहीं, ऑप्शन नहीं दिख रहा है पेन की स्याही की वजह से, ठीक है, एक सेकंड रुकिए। तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे में और असीरगढ़ का युद्ध हुआ था सोलह सौ एक में, ठीक है, असीरगढ़ का युद्ध सोलह सौ एक में। फिर से सारी चीज़ें आपको बता देता हूँ मैं। देखिए यहाँ पर पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया था सत्रह सौ इकसठ में अफगानों और मराठों के बीच में, और इसमें अफगानों की विजय हो गई थी, जिसका, जिसमें जो है अफगानों का नेतृत्व अहमद शाह अब्दाली ने और मराठों का नेतृत्व सदाशिवराव भाऊ ने किया था और मराठों की इस युद्ध में हार हो गई थी। नेक्स्ट, हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर और महाराणा प्रताप के बीच लड़ा गया, जिसमें महाराणा प्रताप पराजित हुए। तो वहीं तराइन का जो दूसरा युद्ध हुआ था वह हुआ था ग्यारह सौ बानवे में और इसमें मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को पराजित कर दिया था। आगे चल करके सोलह सौ एक में असीरगढ़ के युद्ध में अकबर ने मीरन बहादुर को पराजित किया और असीरगढ़ जो है वह मुगलों के अधिकार में आ गया था। नेक्स्ट बात करते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी मुगल एवं मराठा कालीन युद्ध तथा वर्ष को सुमेलित है? ए चौसा का युद्ध पंद्रह सौ अड़तीस, बी कन्नौज का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस, सी हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर, डी खजवा का युद्ध सोलह सौ सत्तावन या डी खेड़ा का युद्ध सोलह सौ निन्यानवे। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था, यही भर सुमेलित है। बाकियों के बारे में यहाँ से देखते हैं। देखिए हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था, महाराणा प्रताप और अकबर के सेनापति मान सिंह के बीच लड़ा गया था यह युद्ध। आगे चौसा का युद्ध जून पंद्रह सौ उनतालीस में हुमायूं और शेर शाह के मध्य हुआ था, जबकि कन्नौज या बिलग्राम का जो युद्ध हुआ था यह हुआ था मई पंद्रह सौ चालीस में, ठीक है, हुमायूं और शेर शाह के मध्य। वहीं खेड़ा का युद्ध सत्रह सौ सात में मराठा के, मराठा राज्य के सिंहासन के लिए शाहू और ताराबाई के मध्य हुआ था, जबकि खजवा का युद्ध, खानवा और खजवा अलग अलग है, ठीक है, खजवा का युद्ध हुआ था जनवरी सोलह सौ उनसठ में मुगल बादशाह औरंगजेब और शाह शुजा के मध्य, ठीक है।
चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में, जहां पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित मुगल काल के युद्धों को कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। पहला घाघरा का युद्ध, दूसरा खानवा का युद्ध, तीसरा चौसा का युद्ध और चौथा सामूगढ़ का युद्ध। कूट है आपके पास ए दो एक तीन चार, बी एक तीन दो चार, सी तीन दो एक चार या डी दो तीन एक चार। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए दो एक तीन चार। पहले खानवा का युद्ध, उसके बाद घाघरा का युद्ध, फिर जो है चौसा का युद्ध और आगे चल कर के सामूगढ़ का युद्ध लड़ा गया था। आइए इन सब के बारे में देखते हैं और बारी बारी से बात करते हैं। देखिए खानवा का युद्ध हमने देखा अकबर ने लड़ा था और अकबर और राणा सांगा के मध्य यह युद्ध लड़ा गया था 1527 में, जिसमें अकबर कह रहा हूँ बाबर, और जिसमें बाबर जो है वह जीत गया था। नेक्स्ट घाघरा का युद्ध बाबर का अंतिम युद्ध था और इसमें भी बाबर विजयी हुआ था। यह युद्ध हुआ था 1529 में बाबर और इब्राहिम लोदी के भाई महमूद लोदी के बीच में। वहीं चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में, जिसमें शेर जो कि हुआ था शेर शाह और हुमायूं के मध्य, और इस युद्ध में भी शेर शाह विजयी हुआ था। आगे चल करके सोलह सौ अंठावन में सामूगढ़ का युद्ध होता है औरंगजेब और मुराद की संयुक्त सेनाओं और साथ का शाही सेना से। ठीक है, देखिए सामूगढ़ का युद्ध सोलह सौ अंठावन में उत्तराधिकार के युद्ध में शामिल था। इसमें जो है एक तरफ औरंगजेब और मुराद की संयुक्त सेनाएं शामिल थी और दूसरी तरफ दारा शिकोह की शाही सेनाएं शामिल थी और इस युद्ध में दारा शिकोह पराजित हो गया था। नेक्स्ट यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित युद्धों पर विचार कीजिए तथा उन्हें उनके काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। पहला कन्नौज का युद्ध, दूसरा चंदेरी का युद्ध, तीसरा तालीकोटा का युद्ध और चौथा चौसा का युद्ध। कूट है ए एक दो तीन चार, बी दो दो चार एक तीन, सी चार दो एक तीन या डी एक चार दो तीन। चलिए सभी युद्धों के बारे में बात हुई है हमारी। इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी दो <clears throat> दो चार एक तीन। ठीक है, चंदेरी का युद्ध पहले होता है, उसके बाद तालीकोटा का युद्ध होता है, फिर होता है आपका चौसा, चौसा का चंदेरी का युद्ध, फिर चौसा का युद्ध, फिर तालीकोटा। और एक सेकेंड रुकिए, ये गलत विकल्प मैं बता रहा हूँ, नहीं नहीं सही है, वो कंफ्यूजन कभी कभी हो जाती है ना। देखिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी ही। ठीक, देखिए यहाँ से देखिए चंदेरी का युद्ध जो हुआ था यह हुआ था 1528 में, चौसा का युद्ध जो हुआ था यह हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में, उसके बाद कन्नौज का युद्ध 1540 में, जबकि तालीकोटा का युद्ध विजयनगर साम्राज्य के खिलाफ जो संयुक्त सेनाएं या जो संयुक्त गुट बना था उसके द्वारा लड़ा गया था 1565 में। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वह होगा दो चार एक तीन, पहले चंदेरी, फिर चौसा, फिर कन्नौज और सबसे अंत में तालीकोटा। यहाँ देखिए, यहाँ दिया भी है, देखिए चंदेरी का युद्ध 1528 में, चौसा का युद्ध पंद्रह में, कन्नौज का युद्ध 1540 में और तालीकोटा का युद्ध 1565 में। नेक्स्ट, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ए बाबर खानवा का युद्ध, बी हुमायूं चौसा का युद्ध, सी अकबर हल्दी घाटी का युद्ध या डी जहांगीर बल्ख का युद्ध या बल्ख अभियान। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, बल्ख का युद्ध जो है शाहजहां के शाहजहां के काल में हुआ था और यह हुआ था 1646 से 47 के मध्य, ठीक है, जिसमें शाहजहां का उद्देश्य था बल्ख क्षेत्र में अपने मित्र शासकों की स्थापना करना या मित्र शासकों को सिंहासनारूढ़ करना। जबकि बाबर द्वारा खानवा का युद्ध लड़ा गया था, हुमायूं द्वारा चौसा का युद्ध और अकबर के समय में हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट, अता अली खां किसका नाम था? A Abul Fazal, B Abul Faizi, C Todarmal या डी आदम खां अथवा ई इनमें से कोई नहीं। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ई, अता अली खां। देखिए, यह तानसेन का नाम था और यह जो है अकबर के द्वारा दिया गया उसको नाम था, जो कि उसने इस्लाम धर्म में धर्मांतरण के बाद तानसेन को दिया था। ठीक है, तानसेन का प्रारंभिक नाम था रामतनु पांडे। इस्लाम धर्म में धर्मांतरण के पश्चात इनका नाम अता अली खां रखा गया था। अगला प्रश्न यह सूचियों से संबंधित है। एक तरफ विभिन्न मध्यकालीन शब्द हैं और दूसरी तरफ इनसे संबंधित वंशों के या राजवंशों के नाम हैं, आपको इनको सुमेलित करना है। ए है इक्ता मराठे, बी जागीर दिल्ली के सुल्तान, सी अमरम मुगल या डी मुकासा विजयनगर। कूट है ए तीन दो एक चार, बी दो तीन चार एक, सी दो तीन एक चार या डी तीन दो चार एक। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी दो तीन चार एक। ठीक है, ऐसे देखिए, इक्ता जो है वह दिल्ली के सुल्तानों द्वारा दी की गई प्रथा थी। ठीक है, इल्तुतमिश ने शुरू किया था। जागीर जो है यह दी जाती थी किसके काल में? मुगलों के काल में जागीर देने की प्रथा प्रदान शुरू की गई। जबकि अमरम जो है वह विजयनगर साम्राज्य से संबंधित था और सबसे अंत में जो मुकासा है यह मराठा साम्राज्य से संबंधित या मराठा वंशों से संबंधित था। ठीक है, आइए इनके बारे में डिटेल से थोड़ा थोड़ा जानते हैं।
डिटेल से थोड़ा थोड़ा देखिए, दिल्ली काल में 1211 ईस्वी में इल्तुतमिश के राज्यारोहण के साथ ही शासन नए शासन तंत्र की आधारशिला रखी गई और भारत में इक्ता प्रथा स्थापित हुई थी। वहीं जागीरदारी प्रथा मुगल काल में प्रचलित थी, हमने काफ़ी बार देखा मनसबदारों के संदर्भ में इस व्यवस्था को। जबकि विजयनगर में नायकों को राजा वेतन के बदले या उनकी अधीनस्थ सेना के रख रखाव के लिए विशेष भूखंड देता था जो अमरम कहलाती थी। बात वही है, जागीरदार को ही वहाँ पर जागीर को ही विजयनगर साम्राज्य में अमरम कहा जाता था। ठीक है, वहीं मराठा शासन में चौथ, जो एक प्रकार का कर था मराठाओं का, वह आय का चौथ की आय का छाछठ प्रतिशत मराठा सरदारों को घुड़सवार रखने के लिए दे दिया जाता था और इसे मुकासा कहा जाता था, इस छाछठ परसेंट को। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। यहाँ पूछा जा रहा है कि मुगल काल में निम्नलिखित बंदरगाहों में से किसको बाबुल मक्का या मक्का द्वार कहा जाता था? A Calicut, B Bharuch, C Cambay या डी सूरत। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी सूरत। ठीक है, सूरत से ही लोग काबुल या मक्का जाते थे, मक्का जाते थे, काबुल नहीं, इस कारण इसको जो है बाबुल मक्का भी कहा जाता है। देखिए, मुगल काल में गुजरात स्थित सूरत बंदरगाह से होकर ही हज यात्री मक्का के लिए प्रस्थान करते थे, इसीलिए सूरत बंदरगाह को बाबुल मक्का या मक्का द्वार कहा जाता था। नेक्स्ट, मुगलों ने नवरोज का त्यौहार लिया ए पारसियों से, बी यहूदियों से, सी मंगोलों से या डी तुर्कों से। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, मुगलों ने नवरोज का त्यौहार जो है वह पारसियों से या फिर ईरान से लिया था। ठीक है, पारसी या फारस या ईरान से मुगलों ने नवरोज का त्यौहार लिया था। यह 19 दिनों तक मनाया जाता था और इसे मनाने के लिए बहुत पहले से ही व्यवस्था शुरू कर दी जाती थी। अब्दुल कादिर बदायूनी ने इसे नवरोज ए जलाली की भी संज्ञा दी है। हटा देता हूँ मैं। देखिए, अब्दुल कादिर बदायूनी ने नवरोज को नवरोज ए जलाली की संज्ञा दी है। यह एक ईरानी और पारसियों का त्यौहार था और यह नवरोज 9 दिन नहीं 19 दिनों तक मनाया जाने वाला त्यौहार था। भारतीय मुगल दरबार में इसकी शुरुआत किस शासक के द्वारा की गई थी, यह आप लोग के लिए प्रश्न है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग अपने अगले प्रश्न की, जहां पूछा जा रहा है कि मुगल काल में जिस मदरसे ने मुस्लिम न्यायशास्त्र जिस मदरसे ने मुस्लिम न्यायशास्त्र की पढ़ाई में विशिष्टता हासिल की वह स्थित था ए लखनऊ में, बी दिल्ली में, सी सियालकोट में या डी हैदराबाद में।
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, मुगल काल में जिस मदरसे ने मुस्लिम न्यायशास्त्र की पढ़ाई में विशिष्टता हासिल की वह कहाँ था? तो वह था लखनऊ में, और उस मदरसे का नाम था क्या? लखनऊ के फिरंगी महल में फ़िक़्ह के अध्ययन पर विशेष बल दिया गया था। जबकि मुगल काल में देखिए दो मदरसे प्रसिद्ध थे। पहला शाह वली उल्लाह के मदरसा में हदीस यानी कि परंपराओं तथा तफसीर यानी टीकाओं पर विशेष बल दिया गया था, जबकि लखनऊ के फिरंगी महल में स्थित मकबरे में मदरसे में जो है फ़िक़्ह यानी कि न्यायशास्त्र के अध्ययन पर बल दिया जाता था। धर्मशास्त्र के विशेषज्ञों को आलिम कहा जाता था और साहित्य के विशेषज्ञों को काबिल की उपाधियों से विभूषित किया जाता था मुगल काल में। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित को कालाक्रमानुसार व्यवस्थित करें एवं सही उत्तर नीचे दिए कूट की सहायता से ढूंढें। पहला अहिल्याबाई, दूसरा दुर्गावती, तीसरा पद्मिनी और चौथा ताराबाई। कूट है ए एक दो तीन चार, बी तीन दो चार एक, सी तीन चार एक दो <clears throat> या डी दो एक तीन चार। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, पहले पद्मिनी, उसके बाद दुर्गावती, फिर ताराबाई और सबसे अंत में अहिल्याबाई। ठीक है, देखिए यहाँ पर पद्मिनी जो है यह राणा रतन सिंह की पत्नी थी। अलाउद्दीन खिलजी के मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ पर आक्रमण के दौरान जब राणा रतन सिंह की मृत्यु हो गई तो रानी पद्मिनी ने जौहर कर लिया था। वहीं बात करें अगर दुर्गावती की तो यह गोंडवाना के हिंदू राज्य की योग्य शासिका थी और अकबर के शासनकाल में आसफ खां के नेतृत्व में हुए आक्रमण के फलस्वरूप शत्रुओं से घिर जाने के कारण रानी दुर्गावती ने आत्महत्या कर ली थी। ठीक है, जबकि ताराबाई जो है वह मराठा छत्रपति राजा राम की पत्नी थी और राजा राम की मृत्यु के बाद इन्होंने मराठा राज्य की बागडोर संभाली थी। वहीं अहिल्याबाई जो है यह मराठों के होलकर वंश की शासिका थी और होलकर वंश का शासन कहाँ पर था तो इंदौर पर था। फिलहाल अभी हम वहाँ पर देखते हैं, मराठों में चलते हैं शाम के लेक्चर में, तब बात करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पूछा जा रहा है कि कौन सा एक सही सुमेलित है। ए खुलदाबाद शेख सलीम चिश्ती का मकबरा, बी फतेहपुर एतमादुद्दौला का मकबरा, सी आगरा औरंगजेब का मकबरा या डी दिल्ली अब्दुल रहीम खाने खाना का मकबरा। रहीम सतसई लिखा था अब्दुल रहीम खान खाना ने, याद है भूल गए।
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है option number D, Abdur Rahim Khan खाने का मकबरा जो है वह दिल्ली में है। बाकी अन्य सही सुमेलित नहीं है, क्योंकि शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में है, इतमादुद्दौला का मकबरा जो है वह आगरा में है और औरंगजेब का मकबरा औरंगाबाद के खुलताबाद क्षेत्र में स्थित है। ठीक, जबकि अब्दुल रहीम खाने खाना का मकबरा दिल्ली में ही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाजा तथा खानकाह के निर्माण में सफ़ेद संगमरमर का प्रयोग हुआ था। दूसरा, लखनऊ स्थित बड़ा इमामबाड़ा और रूमी दरवाजा के निर्माण में लाल बलुआ पत्थर और संगमरमर का प्रयोग हुआ था। नीचे कोड की सहायता से सही आंसर बताना है आपको। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या डी न तो एक और न ही दो। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, दो के दोनों ही कथन जो है वह गलत है। बुलंद दरवाजा में संगमरमर, सफ़ेद संगमरमर का प्रयोग हुआ है, लेकिन यहाँ पर नहीं, कहाँ पर, खानकाह में नहीं हुआ है। फिलहाल आइए नीचे देखते हैं। देखिए इत्मीनान से और ध्यानपूर्वक सुनिएगा। देखिए, फतेहपुर सीकरी स्थित विश्व का सबसे बड़ा प्रवेश द्वार माने जाने वाली बुलंद दरवाजा के निर्माण में लाल बलुआ पत्थरों का प्रयोग किया गया है, जिसे सफ़ेद संगमरमर से सजाया गया है। ठीक है, इस बुलंद दरवाजे का निर्माण सम्राट अकबर के गुजरात विजय की स्मृति में 1572 से 73 ईस्वी में करवाया गया था। लेकिन जो दूसरा उसमें स्टेटमेंट था कि, कि जो खानकाह है, जो कि अब सलीम चिश्ती का मकबरा है, देखिए सलीम चिश्ती के खानकाह में सफ़ेद संगमरमर का प्रयोग नहीं हुआ है, ठीक, बल्कि सलीम चिश्ती के मकबरे में संगमरमर का प्रयोग हुआ है। ठीक है, खानकाह में नहीं, मकबरे में प्रयोग हुआ है क्या, सफ़ेद संगमरमर। अब आगे चलिए, लखनऊ स्थित बड़ा इमामबाड़ा और रूमी दरवाजे का निर्माण जो है आसफुद्दौला ने करवाया था। किसने? लखनऊ स्थित बड़ा इमामबाड़ा और रूमी दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? तो यह करवाया था आसफुद्दौला ने। ठीक है, इसकी लंबाई चौड़ाई आपको जानने की जरूरत नहीं है। ठीक, देखिए यह कक्ष लकड़ी, लोहे तथा पत्थर की बीम के सहारे के बिना खड़ी विश्व की अपने आप में सबसे बड़ी रचना है। ठीक है, इसके निर्माण में पत्थर और संगमरमर के स्थान पर ईंटों और चूनों का प्रयोग किया गया, जबकि ऑप्शन में क्या था, वहाँ था लाल बलुआ पत्थर और संगमरमर का प्रयोग किया गया था। नहीं, ऐसा नहीं है, ईंटें और चूने का प्रयोग किया गया था बड़ा इमामबाड़ा के कक्ष के निर्माण में। ठीक है, जबकि रूमी दरवाज़ा जो बड़ा इमाम, जो इमामबाड़ा का मुख्य प्रवेश द्वार है, उसके निर्माण में चूना प्लास्टर और प्लास्टर ढलाई के साथ साथ लखौरी ईंटों का प्रयोग हुआ है। सामान्य ईंटें होती हैं लखौरी ईंटें, ठीक है, पकी हुई जो लाल वाली ईंटें हमारे यहाँ आपके यहाँ प्रयोग में होती हैं, ठीक है। गूगल करके भी आप फोटो देख लीजिएगा। तो चलें अगले प्रश्न पर। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी मुगलकालीन इमारत और स्थान से सुमेलित नहीं है। ए शेरशाह का मकबरा सासाराम, बी हुमायूं का मकबरा दिल्ली, सी जहांगीरी महल बुरहानपुर, डी बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी। वैसे इसमें एक और ऑप्शन है बीबी का मकबरा औरंगाबाद, लेकिन आप इन्हीं में से बताइए कौन सा जो है वह सही है। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, जहांगीरी महल जो है यह बुरहानपुर में नहीं है, यह आगरा के किले में स्थित है और इसका निर्माण अकबर के द्वारा करवाया गया था। बाकी अन्य सभी सही सुमेलित हैं, एक बार इनको फिर से देख लीजिए आप। देखिए, शेरशाह का मकबरा जो है यह सासाराम में है, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है, जहांगीरी महल जो है आगरा के किले में स्थित है और बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सीकरी में। तो राबिया उद दौरानी या बीबी का मकबरा जो है यह औरंगाबाद में स्थित है, ठीक है। जहांगीरी महल को बनाने की प्रेरणा ग्वालियर के मानसिंह महल से ली गई थी, ठीक है। फिलहाल नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित स्मारकों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर को चुनिए। पहला राबिया उद दौरानी का मकबरा औरंगाबाद, दूसरा शेरशाह सूरी का मकबरा सासाराम, तीसरा हुमायूं का मकबरा दिल्ली और चौथा अटाला मस्जिद जौनपुर। कूट है ए एक दो चार तीन, बी चार दो तीन एक, सी दो एक तीन चार या डी तीन चार दो एक। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी चार दो तीन एक, ठीक है। सबसे पहले अटाला मस्जिद सरकी वंश के शासनकाल में बना था, उसके बाद शेरशाह सूरी का मकबरा, पहले शेरशाह मरा, फिर हुमायूं मरा, हुमायूं का मकबरा, और उसके बाद औरंगजेब जब आया था तो इसने राबिया उद दौरानी के मकबरे को यानी कि अपनी पत्नी के मकबरे का निर्माण करवाया था। देखिए यहाँ पर जौनपुर की अटाला मस्जिद का निर्माण इब्राहिम शाह सरकी द्वारा 1408 ईस्वी के आसपास करवाया गया था। तो वहीं शेरशाह सूरी का शेरशाह सूरी ने स्वयं अपना मकबरा सासाराम में बनवाया था। पंद्रह सौ चालीस, पंद्रह सौ पैंतालीस में इसकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। पंद्रह सौ जब नेक्स्ट दिल्ली स्थित हुमायूं के मकबरे का निर्माण अकबर की सौतेली माँ हाजी बेगम की देखरेख में पूरा हुआ। औरंगजेब ने अपनी बेगम राबिया उद दौरानी की स्मृति में औरंगाबाद में इसका निर्माण 1560 में करवाया और 1651 से इकसठ के मध्य मकबरे का निर्माण हो गया था, ठीक है, 1560 के दशक में।
ये किस प्रकार से इन्होंने दे दिया सोलह सौ इक्यावन से सोलह सौ इकसठ, छोड़िए, इसके बारे में आपको बताया गया है पहले ही, कंफ्यूज मत करिएगा एकदम ही, ठीक है। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर को चुनना है आपको। एक तरफ विभिन्न शासकों के नाम हैं और दूसरी तरफ उनके द्वारा बनवाई गई क्या कहते हैं नगर अथवा स्थापत्य के बारे में बात की गई है। ए बाबर जामा मस्जिद संभल, बी हुमायूं दीन पनाह, सी अकबर जहांगीरी महल या डी जहांगीर इतमादुद्दौला इतमाद उद-दौला का मकबरा। कूट है ए एक दो तीन चार, बी चार तीन दो एक, सी तीन चार एक दो या डी दो एक चार तीन। एक सेकंड वेट करिए तो आप लोग। चलिए देखिए, फिलहाल इसका तो जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, एक दो तीन चार सभी सही सुमेलित हैं। यहाँ पर देखिए इन्होंने किया क्या है ना कि इसको ऊपर नीचे कर दिया। ये स्टेटमेंट इनको लिखनी चाहिए थी, औरंगजेब बेगम, औरंगजेब ने अपनी बेगम राबिया उद दौरानी की स्मृति में औरंगाबाद में 1661 से इक्यावन के मध्य अब इस मकबरे का निर्माण करवाया या राबिया उद दौरानी के मकबरे का निर्माण करवाया था। जबकि ये वाली स्टेटमेंट कि इसका निर्माण 1560 के दशक में हुआ था, यह इनको यहाँ लिखना चाहिए था कि दिल्ली स्थित हुमायूं के मकबरे का निर्माण कार्य अकबर की सौतेली माँ हाजी बेगम के देखरेख में पूरा हुआ। इसका निर्माण 1560 के दशक में हुआ था। इस प्रकार से ये लोग उल्टा दे देते हैं ना, तो जैसे फ्लो फ्लो में पढ़ाया जा रहा है उसमें जो है चीज़ें जो हैं इधर उधर हो जाती हैं, तो ये चीज़ गलत दी हुई है इनके द्वारा। थोड़ा सा आप लोग अपनी बुक में इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो फिलहाल इस प्रश्न के बारे में बात करते हैं। इनमें भी सभी के बारे में हमारी बात हो चुकी है। देखिए बाबर ने जामा मस्जिद, बाबर ने संभल की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था। हुमायूं ने दीन दिल्ली में दीन पनाह नगर का निर्माण करवाया था। तो अकबर ने आगरा के लाल किले में जहांगीरी महल का आगरा के किले में जहांगीरी महल का निर्माण करवाया था। और जहांगीर ने जो है एतमादुद्दौला का मकबरा या जहांगीर के काल में एतमादुद्दौला का मकबरे का निर्माण करवाया था। किसने करवाया था? नूर जहां ने। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यह भी सुमेलित करवाने वाला है। एक तरफ विभिन्न इमारतें हैं और दूसरी तरफ उनसे संबंधित शासकों के नाम है। कूट की सहायता से आपको सुमेलित करना है। A Qutub Minar Muhammad Adil Shah, B Gol Gumbaz Iltutmish, C Buland Darwaza Aurangzeb या डी मोती मस्जिद अकबर।
चलिए, इसका जो सही कूट है ए, पहले कूट तो देख लीजिए, ए दो चार एक तीन, बी तीन दो चार एक, सी चार दो एक तीन, डी दो एक चार तीन, ई चार तीन दो एक। क्या होता है ना, जब फ्लो बना रहता है ना पूरा, उसमें कहीं से इधर उधर कुछ चीज़ें होती है ना तो दिमाग वहीं पे बार बार जाके टकराता है, तो इस वजह से थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है। और मुश्किल सात आठ पाँच छः प्रश्न और बचे हुए हैं, इसको कंप्लीट कर लेते हैं चैप्टर को हम लोग। तो फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी दो एक चार तीन। आइए इनको सुमेलित करते हैं। देखिए, कुतुब मीनार का निर्माण जो है इल्तुतमिश के काल में हुआ था, ठीक। गोल गुम्बद, कुतुब मीनार के निर्माण में इल्तुतमिश का भी सहयोग था, ऐसे जान लीजिए, ठीक है। तो नेक्स्ट, गोल गुम्बद कहाँ पर? बीजापुर वाले गोल गुम्बद का निर्माण मोहम्मद आदिल शाह से संबंधित है। नेक्स्ट, बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में औरंगजेब द्वारा बनवाया गया था। और अंतिम में दिल्ली की मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने करवाया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा, दिल्ली स्थित मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने करवाया था, जबकि एक मोती मस्जिद और है आगरा की, जिसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। अभी आगे प्रश्न आएगा, फिलहाल चलिए चलते हैं, इसको एक बार और देख लेते हैं। देखिए, कुतुब मीनार इल्तुतमिश से संबंधित है, गोल गुम्बद मोहम्मद आदिल शाह से संबंधित है, बुलंद दरवाजा अकबर से और मोती मस्जिद औरंगजेब से। नेक्स्ट और अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और इन्हें काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। पहला कन्नौज का युद्ध, दूसरा चौसा का युद्ध, तीसरा तालीकोटा का युद्ध और चौथा खानवा का युद्ध। कूट है ए चार दो एक तीन, बी चार एक दो तीन, सी चार दो तीन एक या डी दो चार एक तीन। ये सब ना फेवरेट युद्ध हैं आयोग के मैच करवाने वाले, इसीलिए पूछता रहता है आयोग, तो ध्यान रखिए आप लोग। फिलहाल इसका जो सही आंसर है आप सबने कब से देखा हुआ है, ऑप्शन नंबर ए है चार दो एक तीन, ठीक। यानी कैसे कैसे, खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में, चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में, कन्नौज का युद्ध पंद्रह सौ चालीस में, तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ में विजयनगर के विरुद्ध। देखिए, खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में, चौसा का पंद्रह सौ उनतालीस, कन्नौज का युद्ध पंद्रह सौ चालीस और तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ में संपन्न हुआ था। नेक्स्ट सूचियां हैं, इनको आपको सुमेलित करना है। एक तरफ स्मारक है और दूसरी तरफ उनके निर्माता है, तो यहाँ पर एक ही विकल्प है, ए अलाई दरवाजा अलाउद्दीन खिलजी। दूसरा देखते हैं, बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी अकबर, सी मोती मस्जिद आगरा शाहजहां और डी मोती मस्जिद दिल्ली औरंगजेब। कूट है आपके पास ए एक दो तीन चार, बी तीन दो एक चार, सी चार एक दो तीन या डी एक चार तीन दो।
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, सभी के सभी सही सुमेलित हैं। अलाई दरवाज़ा, दिल्ली स्थित अलाई दरवाजे का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी के काल में संपन्न हुआ था। बुलंद दरवाजे का निर्माण जो है फतेहपुर सीकरी में अकबर ने करवाया था पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर ईस्वी में। मोती में आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण शाहजहां के द्वारा, तो दिल्ली स्थित मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट, मुगल काल में मौलिम था ए एक कर, बी एक प्रशासनिक इकाई, सी एक शासक या डी एक जहाज। चलिए, फिलहाल इसका यह प्रश्न जो है वह गलत है, लेकिन आपको अगर इस पर प्रश्न दोबारा आ जाए तो जाना है ऑप्शन नंबर डी के साथ। ठीक है, मौलिम एक जहाज था, लेकिन जहाज नहीं था, यह एक नेविगेशन अधिकारी था, मतलब यह जहाज पे बैठा रहता था एक यंत्र लेकर के और दिशा बताता था। देखिए, भारत की व्यापारिक जहाज़ों पर मौलिम या नेविगेटर एक कर्मचारी था। मौलिम में जहाज पर एक गोलाकार यंत्र के साथ बैठता था और इस यंत्र की सहायता से वह तारों और सूर्य की स्थिति का पता लगा करके अपने जहाज की सही स्थिति में होने का पता लगाता था। ठीक है, मौलिम जहाज का कर्मचारी था, न कि एक जहाज था। नेक्स्ट, भारतीय इतिहास के मध्यकाल में बंजारे सामान्यतः कौन थे? ए कृषक, बी योद्धा, सी बुनकर या डी व्यापारी। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी। भारतीय इतिहास के मध्यकाल में जो बंजारे थे वह जो है व्यापारी थे। ठीक है, यहाँ से सामान लेते थे, वहाँ सामान बेच देते थे और संपूर्ण परिवार के साथ घूमते थे। देखिए, बंजारे शब्द का उद्गम संस्कृत शब्द वाणिज्य से हुआ है। व्यापार करने वालों को बंजारा कहा गया। प्राचीन काल से ही बंजारा घुमक्कड़ जाति रही है, जिसका प्रमुख व्यवसाय व्यापार रहा है। यह एक स्थान से बैलों की एक स्थान से सामानों को बैलों की पीठ पर लादकर उसे दूसरे स्थान पर पहुंचाना और उस स्थान से आवश्यक वस्तुओं का क्रय विक्रय करते हुए अपने परिवार के साथ घूमते रहना ही बंजारों की विशेषता रही है। और फिलहाल चलते हैं इस चैप्टर के अंतिम प्रश्न की तरफ, जहां पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ए दाम ताम्र की मुद्रा, बी देसाई राजस्व अधिकारी, सी दीवान प्रांतीय राजस्व का प्रमुख या डी जरीब एक प्रकार का कर। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, जरीब एक प्रकार का कर नहीं बल्कि भूमि मापने में प्रयुक्त होने वाली एक रस्सी थी। ठीक है, उसको बोला जाता था जरीब।
बाकी अन्य सभी सही सुमेलित हैं। शेरशाह सूरी द्वारा तांबे के सिक्के चलाए गए जिनको दाम कहा गया और चांदी के सिक्के चलाए गए जिनको रुपया कहा गया। जबकि मराठा काल में देसाई या देशमुख जो है वह जनपद स्तर के राजस्व संग्रह एवं सामान्य प्रशासन के अधिकारी होते थे और ये जनपद के सभी पटेलों के प्रमुख होते थे। वहीं मुगल काल में दीवान जो है वह प्रांतीय राजस्व का प्रमुख होता था और मुगल काल में ही भू राजस्व व्यवस्था के संदर्भ में जरीब जो है वह भूमि के माप के लिए प्रयुक्त होती थी। ठीक है, और एक चीज़ जान लीजिए कि जो तांबे का दाम था और चांदी का रुपया, ठीक, पहले ऐसे लिखे, चांदी का जो रुपया था वह एक अनुपात चौंसठ, यानी शेरशाह के काल में एक चांदी के सिक्के में चौंसठ तांबे के सिक्के यानी कि दाम मिलते थे। जबकि मुगल काल में यह अनुपात घट करके हो गया था एक अनुपाते चालीस का, मतलब एक चांदी के रुपए में चालीस तांबे के दाम मिलते थे। तो फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion. अगले डिस्कशन यानी कि शाम में हम सिख संप्रदाय, मराठा और मुगलों के अंत के बारे में पढ़ करके इस विषय को कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए, धन्यवाद।